नमस्कार, सुस्वागतम, वेलकम, अभिनंदन। मैं हूं डॉक्टर वायरा के आप लोगों का स्वागत करती हूं। सिर्फ छोटी सी वीडियो बनाऊंगी और इस छोटी सी वीडियो के अंदर मैं आपको जानकारी दूंगी ऐसे 12 पौधे जो दिवाली से पहले आपके घर में ज़रूर होने चाहिए और अगर ये पौधे आप अपने घर में ना लगा सकें, आप विदेश, ऑस्ट्रेलिया, अमेरिका, अफ्रीका रहते हो तो क्या करें। सबसे पहला पौधा है money plant. Condition, money plant को घर के अंदर भी रख सकते हैं, बाहर भी रख सकते हैं। मनी मनी प्लांट का जो पत्ता है वो इस हाथ से बड़ा नहीं होना चाहिए, इससे छोटा हो जाए, इतना हो जाए, इतना हो जाए। लेकिन एक मनी प्लांट आता है बड़े पत्ते वाला, वो नहीं रखना। जितना छोटे पत्ते का मनी प्लांट रखेंगे उतना बड़ा घर में नोट आएगा और जितने बड़े पत्ते का मनी प्लांट रखेंगे उतना छोटा नोट घर में आएगा। तो सबसे पहला पौधा है मनी प्लांट। दूसरा पौधा है कसरूला ओवटा। कसरूला ओवटा जिनके घर में होता है, अचानक से धन का आगमन वहां से होता है, मतलब अनएक्सपेक्टेड मनी आपके घर में आती है। फिर अगला पौधा है लक्षणा। लक्षणा का पौधा जिनके घर में होता है वो लक्ष्मी जी को इतना पसंद है, इतना पसंद है कि लक्ष्मी जी वो घर छोड़कर कभी जाती ही नहीं है। उसके बाद केले का पौधा, लेकिन केले के पौधे के लिए कहावत है, केला रहे सदा अकेला। केला आपको जब भी रखना है अपने घर की जो चौखट है उसके बाहर रखना है, अपने घर की बालकनी में रख लीजिए, आ, मतलब उसके ऊपर ना छत नहीं होनी चाहिए क्योंकि केला रहे सदा केला। घर के आसपास कहीं पार्क में लगा लीजिए, मैंने भी अपने घर के बाहर पार्क में लगा रखा है, लेकिन घर के अंदर मनी ये जो है केले का पेड़ नहीं होना चाहिए। अगला वृक्ष है जो बेहद ज़्यादा लक्ष्मी जी को पसंद है और उस पेड़ से राहु केतु और शनि की शांति होती है, वो है नारियल का पेड़। अगर अभी तक आपने अपने घर में नारियल का पेड़ नहीं लगाया तो ज़रूर लगाएं। तुलसी का पौधा, रामा और श्यामा दोनों ही तुलसी होनी चाहिए। अश्वगंधा का पौधा बेहद ज़्यादा पसंद है। कनेर का पौधा भगवान को, लक्ष्मी को बेहद ज़्यादा पसंद है। कनेर की पूजा करने से विष्णु भगवान प्रसन्न होते हैं और अश्वगंधा से सुख ही सुख की प्राप्ति होती है। श्वेत आक का पौधा जो गणपति को पसंद है, श्वेत आक के पौधे की जड़ में गणेश जी का वास होता है। कहते हैं जो श्वेत आक के पौधे की पूजा करता है, गणपति का प्रतीक मानते हैं उसे। उसके घर में कितने भी विघ्न क्यों ना हो, कितने भी वास्तु दोष क्यों ना हो, कितने भी उसके घर में पितृ दोष क्यों ना हो, वो सब सम, खत्म हो जाते हैं। इसके बाद अपराजिता का पौधा, इसे शनि की बेल भी कहते हैं, इसे नीली बेल भी कहते हैं। इससे घर के सभी वास्तु दोष खत्म हो जाता है। अपराजिता का मतलब है जो हर जगह पर जीत को प्राप्त करे, अपराजित ना हो, तो ये कोर्ट कचहरी के केसों में भी आपकी जीत कराता है। हार सिंगार का पौधा जो अगेन लक्ष्मी जी को बहुत पसंद है, हार सिंगार के पौधे के फूलों के बिना आप दिवाली वाली रात को लक्ष्मी की पूजा कर ही नहीं।